नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर और मैं हूं आपके साथ रमन राय। बिहार में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi यादव की शादी हो चुकी है, लेकिन इसके अलावा भी एक खबर बिहार के सियासी गलियारे में काफ़ी तेज़ी से फैल रही है। जिस तरीके से बीजेपी के विधायक ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू पर पार्टी ने कार्रवाई कर दी है, लेकिन क्या कार्रवाई की है अभी तक ये शामिल नहीं हो पाया है। दूसरी तरफ जीतन राम मांझी भी सरकार से अपने बेटे के विभाग को लेकर 1000 करोड़ की मांग कर रहे हैं और तीसरे साइड जो जेडीयू है वो बीजेपी के विधायक पर कार्रवाई करने की बात कर रही है। जेडीयू की तरफ से भी बयानबाजियां तेज है। राजद के प्रवक्ता हैं शक्ति सिंह यादव जी हमारे साथ। शक्ति जी, त्रिकोणीय मैच छिड़ा हुआ है तीनों पार्टियों के बीच में, सब अपनी अपनी डिमांड रख रही है। क्या चाह रही है आरजेडी इस वक्त?
राष्ट्रीय जनता दल अपने वचन पत्रों के हिसाब से अपने नीतियों पे कायम है। अनैतिक गठबंधन का गठजोड़ है एनडीए। विश्व की सबसे बड़ी पार्टी कहने वाली भारतीय जनता पार्टी तीसरे नंबर की पार्टी जदयू के साथ सत्ता मलाई चावने के लिए हर अनैतिक आचरण पर आतुर है। यह कह दीजिए तो अतिशयोक्ति नहीं होगा कि भारतीय जनता पार्टी नीति विहीन और नेतृत्व विहीन है। न जिसकी कोई आइडियोलॉजी है, सिर्फ एक ही आइडियोलॉजी है कि सत्ता में हम कैसे बने रहें, तो उसका वो पूरी जुगत करते रहते हैं। ज्ञानेंद्र कुमार ज्ञानू जी ने जो बातें कही है वो कोई गलत नहीं कहा उन्होंने। उन्होंने साफ कहा कि नेतृत्व विहीन भाजपा हो चुकी है। एक गांव में कहावत है कि लात जूता खाएंगे नीतीश जी के गुण गाएंगे, तो भाजपा वैसी कहावत के साथ चल रही है। अब भाजपा को कोई अपना आइडियोलॉजी है क्या? विश्व की बड़ी पार्टी या तीसरे नंबर की पार्टी के साथ नतमस्तक होकर के हर वो चीज़ें सहने पर मजबूर है जो नीति और नहीं कहती है नीतियाँ, वह भी स्वीकार कर रही है। तीनों दलों में आपसी रंजामंदी नहीं है, ये अंतरकलह के शिकार है, नैतिक गठबंधन है। जिस तरह मांझी जी कह रहे हैं कि हमको एक हज़ार करोड़, दो सौ तैंतालीस को विधायक है, बताइए कहाँ कहाँ एक एक हज़ार करोड़ संभव हो, कैसे क्या करेंगे? राज्य ऐसे ही बैंक्रप्सी के दौर से गुजर रहा है, हालात बद से बदतर है आर्थिक स्थिति। कई ऐसे विभाग हैं जहां पर कॉन्ट्रैक्टरों के बकाये इतने अधिक है, पैसा है नहीं विभागों के अंदर में। तो सारे सवालात जो मुँह बाएं खड़ा है, उस बीच मांझी जी ने ये बातें कही है। तो हमको लगता है कहने की बजाय तार्किक निर्णय लेने की ज़रूरत है ना। सामयिक निर्णय क्या हो सकता है वो निर्णय लें। सिर्फ खाली पीछे पीछे नतमस्तक होकर चलने से सरकार थोड़ी चलती है। सरकार जन सरकारों को तिलांजलि दे दी चुकी है। सरकार अपना सिर्फ टाइम पास कर रही है बिहार के अंदर में, कोई काम नहीं हो रहा है, टाइम पास चल रहा है। साल भर बीत गए, बताइए कोई ऐसा काम जो बिहार के अंदर विचार अनाचार यही सर चढ़ करके बोल रहा है, कोई सुरक्षित नहीं है, खुलेआम हत्या हो रही है, रंगदारी मांगी जा रही है, शराब का पर इकोनॉमी चल रहा है, बड़े बड़े खेप पकड़े जा रहे हैं, नाम का खुलासा ही नहीं होता।
में भाजपा अपनी आईडी भूल कर भी लगता है सत्ता की मलाई के लिए बनी हुई है नीतीश जी के साथ।
इसमें क्या दो राय है? सत्ता की मलाई के लिए विश्व की सबसे बड़ी पार्टी कहने वाली भाजपा तीसरे नंबर पार्ट के पार्टी के साथ नतमस्तक है। आप देखा है क्या? ये कोई वचन है क्या?
ये कोई वचन नहीं है, ये सत्ता की मलाई का लोग जो है पूरी तरह से अपना आनंद ले रहे हैं। जो लोग मंत्री हैं उनका एक अलग गुट है, जो बेचारा मंत्री नहीं है उसका एक अलग गुट है। भाजपा जदयू में अनैतिक गठबंधन है, इसकी तार्किक परिणति आने वाले कल में दिखेगी।
अब तो मांझी जी ने भी कह दिया कि आपके दल में नहीं है, गठबंधन में है, गठबंधन तोड़ भी सकते हैं।
तो कहने के बजाय, सुर्खियों में बने रहने के बजाय निर्णय लेने की ज़रूरत है। बिहार के हित में, लोकतंत्र के हित में निर्णय लेने की ज़रूरत है। नीतीश जी से अब बिहार संभल रहा है क्या? नीतीश जी अपने आप में कहीं दिखते नहीं हैं। नीतीश जी ने 2020 में जो पापें की है, अनैतिक जो आचरण किया है, जनादेश का अपमान किया है, कितने हारने वालों को, जीतने वाले को उन्होंने हराया है, कितने हारने वाले को जिताया है, उस सब का पाप तो उनको लगेगा और उसका दंश उनको प्रतिदिन भुगतना पड़ेगा और कभी उनको इन चीज़ों से मुक्ति नहीं मिलेगी। ये बात समझ लेनी चाहिए।
आखिरी सवाल शक्ति जी, 2021 खत्म होने पर है, 22 आने वाला है, क्या लगता है इन लोगों के द्वारा लिया गया कोई निर्णय आप लोगों के लिए फायदेमंद होगा 2022 में?
2022 आने वाला है, 20 को हम लोग कुछ ही दिनों में अलविदा कहेंगे, तो आप समझ लीजिए 21 को अलविदा कहेंगे, 21 को हम लोग अलविदा कहेंगे, 22 में प्रवेश करेंगे। एक साल बीत गया, सरकार ऐसे ही टाइट टाइट फीस हो गई, ढाक के तीन पात, बिहार का बेड़ा गर्क कर दिया नीतीश जी ने। कुछ हो रहा है तो बता दीजिए, लूट के सिवा कुछ और हो रहा है तो बता दीजिए।
साफ तौर से राजद के प्रवक्ता और मुखर वक्ता शक्ति सिंह यादव थे हमारे साथ, जिन्होंने साफ तौर पे बताया है कि एक साल बीत गए हैं बिहार की जो चौथी बार सरकार बनी है एनडीए की नीतीश कुमार की, लेकिन बिहार में कोई काम नहीं हुआ। इसको इतर लेकर सभी जो तीनों पार्टियां हैं एनडीए की, बयानबाजियां तेज है तीनों के तरफ से। इसको लेकर अब देखना है कि 2022 में क्या कोई नया समीकरण सामने आता है, क्योंकि Shakti Yadav ने सीधे तौर पर सरकार की खामियों को बता दिया। फिलहाल के लिए बने रहे न्यूज़ पीआर।